आपकी गंभिर्था इस बात का संकेश देती है कि संभोता मैं दिव्य ब्रह्मग्यान प्राप्त करने के लिए योगे नहीं नहीं नारद तुम तो परम योग्य हो किन्तो मेरी दुविध्य का कारण दूसरा है नारद अभी मैं स्वयव इस योगे नहीं कि तुम्हें परम देव्य भ्रह्म ज्यान प्रतान कर से गुरुदेव भगवान भुलेनाथ असत्य तो नहीं कहेंगे शिव शंकर ने जो कुछ कहा है वो सत्य है शिश्य को ज्यान गुरु से ही प्राप्त होता है परंत तुम जिस रहस्य में भ्रह्म ज्यान के जिद्यासु हो वो मैंने अभी प्राप्त नहीं किया है ऐसे स्थिती में नारत की याश्ना का क्या होगा उसके लिए मुझे स्वर्ग लोग छोड़ करें पृत्वी लोग आनंद की लगरी काशी जाकर शिवाराधना करें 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 अब नमस्षिवाएव कि अपस्पष्ट कहो शिवाएव स्वामी शिवकी शिवाएव किसी रिशी मुनी तपस्वी से कम है क्या यह कैसा अन्याय है स्वामी कि अर्थ नारीशु सवरूत का पुरूश ब्रह्म ज्यांत और नारी तुम्हारी चतुराईा प्रशन सब्सक्राइः योग्या है पार्वत्या दर्क और शास्त्रार्थ में वो धारण अच्छे हैं यह मेरे प्रिश्म का उत्तर नहीं है स्वामी हम तुम्हे ब्रह्म ज्ञान अवश्य प्रदान करें कि इसे प्राप्त करने के लिए तुम्हें अपनी शक्ति को केंद्रित करना होगा दपस्य और योग में जब शरीर में और मन परमतत्व में केंदरित होकर ब्रमग्जान पाने को उनमक्ष होता है तभी ब्रमग्जान प्राप्ट करने की पातरता प्राप्ट होता। एवी, ऐसा प्रतीत होता है कि हमारा उत्तर सुनकर आप दूविदा में पढ़ गई इसलिए आपने कोई तर्ग प्रस्तुत नहीं किया ओम नमस्षिवाई प्रणाम माता प्रणाम भुलेना माता क्या आपका ये सेवक आपकी खिन्रता का कारण जान सकता है नारण देवी पार्वती आज अकारण ही उदास हो गए अकारण देवी पार्वती हमसे ब्रह्म ज्यान पाने की इच्छू जिसके लिए इन्हें योग के माध्यम से तबस्या में लीन रहना हो इतना सुनकर ही ये उदास हो गए नारा ये नारा दोले नारा कैसा विचित्र संयोग है मैं आज आज आपसे ब्रह्म ज्यान प्राप करने की आशा लेकर ही यहां उपस्ति दुआ हूं इस संयोग में विचित्रता के साथ ही साथ कई संकेत बीचिपे है नारा भुले नाथ आपके कथन से तो ऐसा प्रतीत हो रहा है कि आप मुझे युगोपूर भटित उस गटना का समरण करवाने के इच्छुक है जब मुझे ब्रह्मग्यान का मिध्या विमान हो गया था और तब तब आपने मुझे पानर मुखी बनाकर दंडित भी किया था विश्वास करें बोलिया तब से अब तक मैं ब्रम्ग्यान प्राघत करने के लिए ब्यक्र हुश्ठ आज हो गतलब सब्दों आरहं मुझे भी ब्रमग्यान प्रदानकर कृतिकर रहे हैं नहींरा información पार्वधी को थो हमने ब्रह्म ज्ञान प्राप्त करने का मार्ग बता दिया कि तु तुम हमसे ब्रह्म ज्ञान प्राप्त करने के अधिकारी नहीं आपसे ब्रह्म ज्यान प्राप्त करने का मुझे अधिकार नहीं ऐसा क्यों बूले नाथ गुरू बिना ज्यान नहीं नाथ अपने गुरू को छोड़ते जो व्यक्ति अन्य किसी से ज्यान प्राप्त करने का इच्छु होता है कि वो अपने गुरु का अपमाण तो करता ही शाध आपने लिए ज्ञान प्राप्ट करने की ौफ्ट भ्या खोदें और इसव्ट्य तुम भली भात चानतेूं कि अरिनाथ धार रंज्ञान की प्राप्टि के लिए तुम अपने परम ज्ञानीं घुरु चारां बhr insane सबस्फवाई आजोर को, तो आखितने तूरा करले कि उतल तो टिसक झाजासी ही तो यशोत ईज करता persona करता अक्राख बाश करता रिł यद्सका प्रह, आजते गह कहा है, करता दिए तो लगई प्रका भÝ तो ब्रमकरी के लत कि उत都 हमと रहाने हाने, जा इल sudahौर करता प्रिक सित तंदक से आपना महजभी आपना महजभी आपना डिसावड़िय। लेके युष साहर। आप इन पुराने अलेकों को देखकर अतिदी प्रसन्ना हो रहे हैं आता यह अलेकन प्रसन्नता का ही विश्य है यह सब क्या लिखा है इनमें यह बताने से पहले मैं तुमसे प्रश्ण पूछू देवी एक गुरू प्रसन्न का पूर्ट है स्वाम्य आप किस तर का ज्ञान नहीं है मेरे पास तुम परम विदूशी होता रहा आपकी पत्नी की साथ ही साथ आपकी शिश्या भी है इसलिए इस प्रश्ण को उत्तर आप इसे सुनने के इच्चो को देवी एक गुरू अत्यातिक तब प्रसन्न होता है जब उसका शिश् स्थान प्राप कर लेते हैं सत्य वचिन स्वामी जब गुरू की अत्रुक्त अभिलाश है शिश्या में साकर होने लगी तो गुरू प्रसन्न होगा ही यालेक मेरे प्रिया शिश्य नारत के है आज उसे मुझसे भी श्रेश्ट स्थान प्राप्त है इन आलेकों को लिखते स स्थाम है वह निरा मालक था परतु व्याकरण में कहीं कोई तूटी नहीं की है परंतु नारत की लगन एवं आपकी प्रतिश रद्धाने आज उसे इस थान पर पहुंचा दिया है देवी गुरू में आस्ताई शिश्य की सफलता की कुच्जी होती है प्रम्व पुत्र होन देवर्शी नारत आप गुरुदेव आपका ही स्परण करें यह तो मेरा परंस ओभा क्या है माता पधारें देवरी शी नारत आसन ग्रहन करें यह शिक्षा तो आपने मुझे नहीं दी गुरुदेव नारत तुम मेरे शिश्य अवश्यत है किन्तो अब आदर्णिय एवं देवरिशी को तुम्हारी उपस्तेती मंगलकारी एवं आनंद का प्रतीक मानी जाती है गुरुदेव मैं भले ही महान से महान पर परात्त कर दो परंतु उसका श्रे आपकी दीवी शिक्षा को ही जाएगा आप मेरे सदा सदा गुरु है और वैसे भी मैं आज यहां एक याचक के रूप में शिवाग्या से उपस्तेत हुआ कूँ शिवाग्या कहो शिश्य शेष्ट नारत कहो गुरुदेव सर्वप्रथम आप आसन्द करहन करें आपके इस प्रकार खड़े रहने से मुझे लज्जा का अनुबह होता है कुरुदे आप बैठें अब विलंबना करो नारत शिवाग्या सुनने के लिए मेरा मन अत्यंत आतुर हो रहा गुरुदेव मुझे भगवान बोले नाथ ने कहा है कि मुझे दिव्य ब्रह्मग्यान की प्राप्ति अपने गुरु से ही प्राप्त हो सकती है गुरुदेव आपकी गंभिर्ता इस बात का संकेश देती है कि संबोता मैं दिव्य ब्रह्मग्यान प्राप्त करने के लिए योग्य नहीं नहीं नारद तुम तो परम योग्य हो किन्तों मेरी दुविद्य का कारण दूसरा है दुविद्या अभी मैं स्वय इस योग्य नहीं कि तुम्हें परम देव्य ब्रह्म ज्ञान प्रतान कर सेगे गुरुदेव भगवान भुरेनात असत्य तो नहीं कहेंगे शिव शंकर ने जो कुछ कहा है खै कि शीश्य को ग्यान गृनों परंत तुम जिस रस्य में भ्रम ज्म में की असनों हो तुम आनंद की नगरी काशी जाकर श्यवारादना करें कि जब भूले नात मेरी तपस्या से प्रसंद होंगे तब मुझे ब्रह्मग्यान प्रदान करेगी एवं मैं तुम्हें प्रदान कर पाऊंगा गुर्देव क्या दिव्य ब्रह्मग्यान प्राप्त करने के लिए तुम से प्रसंद हो या तुम स्वैम तपस्या करके उन्हें प्रसंद हो किसके आतिरे हन्यको युपायदे अब आप अपने इस सिचे को आगा दे गुदि भुरुष नाराय नाराय ओ नमच् dealing up ओना माशिवाय, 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 ओना माशिवाय शुरीमरी आज वाइकुंट में क्या देतरा हूं कि अगर प्रता है शुरी शुरी हरी आपकी अनुपस्तिती में वाइकुंट को तब स्थाली की रूप में देख कर अधान ते आश्चारी चरिखता हूं जरी हरी किर्पया प्रकट हो और मेरी जिग्यासा को शांत करें श्री हरी शांत करें नारद नारद ब्रह्म ज्यान की जिस जिग्यासा को लेकर तुम वैकूंट लोग आये हो वो यहां भी शांत नहीं होगी क्यों प्रभु क्यों ऐसा क्यों जो दिविज्ञान हमने भगवान शिव से प्राप्त किया है वो हम उनकी इच्छा के बिना किसी अन्नी को प्रदान नहीं कर सकते तो फिर ऐसी इस थिती में मैं क्या करू शिरी हरी वो मार्ग भी तुम्हें देवकुरु रियस्पती ने बताया था कि तुम आनंद धाम काशी नगरी जाकर शिवाराद्नाकर उन्हें प्रसन्य करो क्या इसके अतिरिक्त अन्य कोई उपाय नहीं शिविच्छा से तो अनेक मा प्रशस्त हो सकते हैं नारद किन्तु मैं तुम्हें इसके अत्रिक्त अन्य कोई मार्ग नहीं बता सकता ओम नमशीवा अपनी माता लक्ष्मी को देख रहे हो नारद उन्हें तपस्यारद देखकर आपको आश्चियर्य हुआ था और आपने हमसे प्रकट होने की प्रार्थ आप तो प्रत्य की रहसे का रहसे जानते हैं फिर बला आपको अश्चर कैसा नारद इसलों तो हम स्वयम वैकुंट लोग से अद्रिश हुए थे परन्तु क्यों प्रभू जब धन्सम्रिधी और वैभव की देवी ब्रह्म ज्यान की आकांश्या करें नारद थो क्या यह अश्चर की बात नहीं किन्तु इनकी यह इच्छा कभी पूर्ण नहीं होगी यह तप योग की जगह कई हाट योग ना बन जाए इसलिए हम यहां से नारद माता क्रिपय आप मुझे मरोश्णा करे आप शरी भी विष्णु प्रतन रखने का परयास करें मैं केवल इतना निविदन कर सकता हूं ना तुम Om Namah Shivaya दिव ब्रह्म ज्यान प्राप्त करने की जिस आशा को लेकर तुम यहां उपत्तित हुए हो नारद वो कैलाश और वैकुंट के समान यहां भी पूर्ण नहीं होगी अइसा क्यों परम्पिता आप मुझे निराश क्यों करते हैं और फिर मैं तो आपका मानस पुत्र हूँ और पिता के ज्ञान एवं उनकी संपत्ति पर पूत्र का पूर्ण अधिकार होता है और वो न्याय संब्धी है न्याय की द्वाई मत दो नारत किन्तु क्यों परम्पिता न्याय की ये व्यवस्था और संसार के समस्त विधान आपके द्वारा ही तो रचित हैं याय और विधान अवश्य मेरे द्वारा रचित हैं तो उत्रादिकार संबंदी विधान विधाता ने कभी स्वीक्रत नही है धनी पिता की संपत्ती का दुरुपयोग करना अपने परिवार की सम्रद्धी पर एहंकार करना और अपने ही पिता को ज्यानी समझ कर दूसरे के ज्यान का निराधर करना उत्रादिकार में मिले ज्यान एवं सम्रद्धी प्राप्त करने वाली पुत्र का सवाव बन जाता है क्यों कि जान सम्रद्धी घंद एवं सत्ता उसने अपने कर्म परिश्रम और पुरुशास से अर्जित नहीं किया अधिकार का उल्लेक और न्याय व्यवस्था की दुहाई देने के लिए कृप्या आप मुझे क्षमा करें प्रम्पिता कि इन तो निव्य ब्रह्मक्याना्व uda करने के लिए क्या मुझे निराशना पड़ेगा है तुमारी निराशा से विट्गूत यह है नालग क्या संसार में देव ब्रह्म ज्ञान प्राप्त करने की लहरेट से उठी देवी सरसोती देवी लक्ष्मी की तरह तुम्हारी आकांक्षा को प्रतिपेम्बित कर रही जद भी एक साधारण से साधारण मनुश्य को ब्रह्म ज्ञान प्राप्त हो सकता है किन्त उ पात्रत नहीं हो सकती उत्तरादिकार में प्राप्त नहीं की जा सकती उसके लिए पुर्षात, तपस्या, परिश्रम और शिवाराद्ना परनी पड़ेगा क्योंकि उनकी कृपा के बिना दिव्य भ्रम्य ग्यान की प्राप्ति नहीं हो सकती झाल झाल